Page number 208, question number 12.5, Ncert का सवाल। क्वेश्चन है कि एक, एक वायर है जिसका लेंथ 1 मीटर है, लेंथ एल बराबर 1 मीटर, और इसका रेजिस्टेंस आर है, आर बराबर 26 ओम। टी टेम्परेचर पर, टेम्परेचर है आपका 20 डिग्री सेल्सियस, और वायर का डायमीटर है डी, डी दिया हुआ है 0.3 मिलीमीटर। तो सवाल है कि इस टेम्परेचर पर रेजिस्टिविटी मटेरियल का क्या होगा, मटेरियल का रेजिस्टिविटी कितना होगा ये पूछ रहा है, मतलब रेजिस्टिविटी बराबर व्हाट। चलिए इस सवाल बनाने से पहले हम लोग कुछ एक छोटा-छोटा चीज़ है वो सीख लेते हैं, है ना। जैसे आपको कहीं शब्द आएगा किलो, इसका एक न्यूमेरिकल वैल्यू होता है किलो का 1000। उसी तरह से आएगा हेक्टो, इसका न्यूमेरिकल वैल्यू होता है 100। और एक आएगा डेका, उसका 10। एक आएगा डेसी, इसका वैल्यू होता है ten to the power minus one. एक होता है सेंटी, इसका वैल्यू होता है ten to the power minus two. एक होता है मिली, इसका वैल्यू होता है ten to the power minus three. एक होता है माइक्रो, इसका वैल्यू है ten to the power minus six. एक होता है नैनो, इसका वैल्यू होता है ten to the power minus nine. फिलहाल इतना हम लोग याद रखिए इसको, है ना। और किलो का एक सिंबल होता है के, अगर कहीं के लिखा हुआ है, और हेक्टो का एच, डेका का डी ए, डेसी का डी, सेंटी का सी, मिली का एम, एम, और माइक्रो का सिंबल इस तरह का होता है, और नैनो का एन लिखा रहेगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कहीं लिखा रहे कि मिलीमीटर, मिलीमीटर, एक मिलीमीटर, उसका मतलब क्या होता है, आप मिली को हटा करके लिख सकते हैं ten to the power minus three, तो one into ten to the power minus three metre.
ये हो जाएगा मतलब ten to the power minus three metre. Metre का भी एम ही होता है, मीटर का भी सिंबल एम होता है। तो ये छोटा छोटा चीज़ ना आप याद रख लीजिए, इसको याद रख लीजिए, बहुत सारा सवाल में काम आएगा आपको। तो इसको हम लोग याद रख लें तो ठीक है। अब हम लोग सवाल पे चलते हैं। सवाल है कि रेजिस्टिविटी निकालना है मटेरियल का। तो रेजिस्टिविटी क्या होता है? रो। तो रो कैसे निकलेगा? आर बराबर एक रिलेशन है रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी में, R equal to rho L by A. यहाँ पर आर का वैल्यू हमारा दिया हुआ है, आर का वैल्यू हमको पता है, चलिए इसको काट दे रहे हैं। रो का वैल्यू हमको निकालना है, ठीक। एल का वैल्यू हमको मालूम है, लेंथ वन मीटर है। अब एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन इसका कितना होगा? डायमीटर इसका दिया हुआ है, डायमीटर दिया हुआ है one millimetre, sorry point three millimetre. तो इसका रेडियस कितना हो जाएगा? अगर हम रेडियस का बात करें तो रेडियस हो जाएगा point three by two millimetre. और मिलीमीटर को हम आ, मीटर में चेंज कर सकते हैं तो कितना आ जाएगा? Into ten to the power minus three metre, इतना हो गया रेडियस। अब एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होता है pi R square, area equal to हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. हम आर का वैल्यू अगर पुट कर दें, आर का वैल्यू चूंकि पता है, आर का वैल्यू पता है तो आर पता हो गया तो ये निकल गया, ये निकल गया। जब ये तीनों निकल जाएगा तो रो भी निकल जाएगा। रो का वैल्यू जो आता है वो इतना आता है one point eight four into ten to the power minus six, इसका यूनिट हो जाएगा ओम मीटर, ओम मीटर। ये आंसर हो गया रिक्वायर्ड आंसर आपका। अब पूछ रहा है कि टेबल एनसीईआरटी में जो का बुक है उसमें table twelve point two, table twelve point two जो है उसमें पेज नंबर दो सौ सात में ये टेबल है। तो उसमें से देख करके पूछ रहा है ना कि कौन सा मटेरियल है, अगर रेजिस्टिविटी इतना है इसका मतलब कौन सा मटेरियल है। तो देखिए मैग्नीज एक मटेरियल है, देखिए यहाँ पर उसका रेजिस्टिविटी जो है इतना ही होता है। तो मटेरियल कौन सा है? मैंगनीज है, M A N G A N E S C, manganese, ठीक।